हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Cybotech education group में। आज के जावा के इस वीडियो लेसन में हम लोग सीखेंगे कि कैसे आप फाइंड आउट कर सकते हैं कि कोई भी इनपुट किया गया इंटीजर या नंबर प्राइम है या नहीं है using the concept of class. लेकिन यहाँ पे हम लोग जो है मल्टी फाइल प्रोग्रामिंग का कॉन्सेप्ट यूज़ करेंगे। मतलब कि मेरा जो क्लास डिफाइन होगा वो एक अलग क्लास में होगा और मेन वाला क्लास एक दूसरे फाइल में होगा। जो मेरा मेन क्लास होगा ना, जिसमें मैं प्राइम वाला कॉन्सेप्ट लिखूंगा, वो एक अलग फाइल में होगा और जिस क्लास के अंदर मेन है वो एक अलग फाइल में होगा। तो चलिए देखते हैं कैसे इसको हम लोग एग्जीक्यूट कराते हैं। बिल्कुल बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट है, प्रोफेशनल कॉन्सेप्ट है। इससे पहले के वीडियो में हम लोगों ने ऑलरेडी सीख लिया है कि कैसे क्लास का कॉन्सेप्ट हम लोग इंप्लीमेंट कर सकते हैं प्राइम को निकालने का। आज मल्टी फाइल प्रोग्रामिंग का कॉन्सेप्ट हम लोग यूज़ कर रहे हैं। तो देखिए, सबसे पहला चीज़ है आपको इंपोर्ट कर लेना है। ये तो चूंकि हम लोग जो है ना स्कैनर क्लास यूज़ करेंगे इनपुट लेने के लिए, तो util डॉट स्कैनर को हम लोग जो है इंपोर्ट कर ले रहे हैं। ये तो कॉमन सी बात है। चलिए मैं बना रहा हूँ एक क्लास, क्लास माई क्लास। याद रखेंगे इस क्लास का नाम क्या है भाई, तो माई क्लास है। यहाँ मैंने बंद कर दिया, एंड ऑफ द क्लास, कौन सा क्लास है, तो माई क्लास है। अब यहाँ पे मैं एक प्राइवेट int num नाम का एक वेरिएबल ले लेता हूँ, जिसमें मैं यूजर से इनपुट लूंगा, स्टोर करूंगा। अब मैं मेथड डिफाइन कर रहा हूं, method to take input. Okay, तो ये आपका हो जाएगा पब्लिक वॉइड टेक। यहां पे ये देखिए आपका एंड हो गया, end of the method, end of the method take. Take का आपने ये टेक को बंद कर दिया। अब यहां पे मैं क्या कर रहा हूं, scanner S C equals new scanner system dot in use कर ले रहा हूं, सिस्टम डॉट इन। ओके, ये चलिए हो गया। अब यहाँ पे मैं यूजर से मैसेज दे, यूजर के लिए मैसेज दे रहा हूँ कि system dot out dot print L N please enter any integer. और जो भी यूजर इस मैसेज को देखने के बाद इनपुट करता है उसको मैं S C dot next I N T से उसका इनपुट लेके उसको नम में असाइन कर ले रहा हूँ। हो गया। ये आपका देखिए ये फंक्शन, ये मेथड आपका बन गया ऑलरेडी, जो यूजर से इनपुट लेने के काम आएगा। अब आपका काम है एक मेथड बनाना, method to check prime or not. ठीक है, तो इसके लिए मैं लिखता हूं पब्लिक वाइड चेक। चलिए चेक नाम का ही मैं मेथड बना दे रहा हूं। ये मैंने फंक्शन को खोला और ये मैंने बंद कर दिया, मतलब यहाँ पर ये जो है एंड ऑफ द फंक्शन हो गया। कौन सा फंक्शन का अंत हो गया, तो end of the function check.
ठीक है, ये फंक्शन चेक का अंत हो गया। अब यहाँ पे देखिए नम के वैल्यू को चेक करना है कि वो प्राइम है कि नहीं है। प्राइम नंबर का ऑलवेज क्या होता है, फैक्टर एग्जैक्टली टू फैक्टर्स रखता है प्राइम। तो फैक्टर्स जो होता है वो वन से लेकर के नम तक के बीच का कोई भी वैल्यू हो सकता है। तो मैंने एक आई वेरिएबल लिया जिसका हेल्प लेके मैं वन से लेकर के नम के वैल्यू तक लूप चलाऊंगा, और एक सी एफ वेरिएबल मैंने ले लिया जिसमें मैं काउंट करके रखूंगा कि कितना फैक्टर नम का है। इनिशियली मैंने उसमें जीरो असाइन किया है। अब मैं लूप चलाता हूं, for i equals one, i is less than equal to num, i plus plus. आप चाहें तो फोर लूप फोर स्टेटमेंट जगह वाइल भी यूज कर सकते हैं या डू वाइल भी यूज कर सकते हैं। इसका भी वीडियो मैंने ऑलरेडी बना के रखा हुआ है जो आपको लिंक में मिल जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे मैं चेक करता हूँ कि अगर नम का जो वैल्यू है अगर वो आई के वैल्यू से डिविजिबल है, इसका क्या मतलब है? इसका साफ सा मतलब है कि i is the factor of factor of num. तो उस केस में सी एफ को तुम प्लस प्लस कर दो, मतलब कहने का है कि सी एफ के वैल्यू को एक से बढ़ा दो चूंकि एक फैक्टर मिला। लेकिन एक चीज और है, अगर काउंट ऑफ फैक्टर का वैल्यू जैसे ही दो से ज़्यादा हो जाता है तो दो से ज़्यादा होने का मतलब है कि वो नंबर प्राइम नहीं है, तो क्यों फालतू का लूप चलेगा। एग्जीक्यूशन टाइम को कम करने के लिए ब्रेक स्टेटमेंट का मैंने यूज कर लिया। ओके, अब जो है यहाँ पे मैं लिखता हूं कि अगर सी एफ का वैल्यू टू है तो भाई आप ऐसा करो ना कि प्रिंट कर दो system dot out dot print L N कि जो नम में वैल्यू है वो is is a prime is a prime integer. Okay, नहीं तो मतलब एल्स, अदरवाइज, अदरवाइज नम में जो वैल्यू है ना is not a prime integer, ऐसा आपने मैसेज लिख दिया। अब ये देखिए ये आपका कंप्लीट क्लास बन चुका है माई क्लास नाम से, जिसके अंदर आपके पास वेरिएबल भी है, दोनों मेथड भी है। अब इस फाइल को आप बिल्कुल अलग से सेव कर लें। माई क्लास चूंकि क्लास का नाम है तो मैं इसको माई क्लास डॉट जावा से सेव कर ले रहा हूं, जेडीके के अंदर बिन फोल्डर के अंदर। अब इस फाइल को आप चाहे तो कमांड प्रॉम्प्ट पर सिर्फ कंपाइल करवा सकते हैं। देखिए Java C my class dot my class dot Java, सिर्फ कंपाइल होगा। ये कंपाइल करवाना तो नेसेसरी है कि अगर कोई गलती है तो पता चल जाए, चलिए कोई फॉल्ट नहीं है, लेकिन आप इसको रन नहीं करवा सकते। अगर आप इसको रन करवाने की कोशिश करेंगे तो ये मैसेज देगा कि इस क्लास के अंदर मेन तो है नहीं। बहुत अच्छी बात है, यही तो मैं समझाना चाह रहा हूं। अब मैं एक नया फाइल ले लेता हूं, एक क्लास बनाता हूं टेस्ट। ये देखिए एंड हो गया, एंड ऑफ द क्लास.
टेस्ट। यहाँ पे मैं लिखता हूँ पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, जिसके अंदर पैरामीटर स्ट्रिंग आर्क्स मैं पास कर रहा हूँ। और ये देखिए आपका मेन फंक्शन भी यहाँ पे बंद हो जा रहा है। मैं लिख देता हूँ end of the method main, ये मेन मेथड बंद हो रहा है। लेकिन देखिए जावा में खूबसूरती ये है ना कि वो जो माई क्लास डॉट जावा के अंदर एक क्लास मैंने बना के रखा है, मैं उसको यहाँ पे यूज कर सकता हूँ। कैसे भाई? तो सिंपल आपको माई क्लास से एक ऑब्जेक्ट बना लेना है, इक्वल्स न्यू माई क्लास करके, न्यू माई क्लास। यहाँ पे ये जो है ना ये ऑब्जेक्ट हो गया, ऑब्जेक्ट ऑफ माई क्लास। और अब इस ऑब्जेक्ट के सहारे आपको टेक मेथड को कॉल करना है और इसी ऑब्जेक्ट के सहारे आपको चेक मेथड को भी कॉल कर लेना है। बहुत ही सिंपल स्टाइल है, प्रोफेशनल स्टाइल है। अब इस फाइल को मैं सेव कर देता हूं टेस्ट डॉट जावा से, क्योंकि यहाँ पे क्लास का नाम टेस्ट है उसी लोकेशन में, टेस्ट डॉट जावा। और अब चूंकि इसके अंदर मेन है तो ये तो कंपाइल होगा ही होगा, नो डाउट ये कंपाइल भी होगा, और साथ में चूंकि इसके अंदर मेन है ना तो ये रन भी करेगा। तो देखिए मैंने कंपाइल करवाया, कोई एरर नहीं है। अब मैं यहाँ पे जावा स्पेस टेस्ट लिखता हूँ ताकि ये रन हो, और ये देखिए रन करेगा। अब देखिए ये क्या हो रहा है, समझिए इस बात को। ये जो है ऑब्जेक्ट बन बना रहा है माई क्लास से और उसके टेक को कॉल कर रहा है, और देखिए उसके टेक के वजह से, उसके टेक में लिखा हुआ है जो इंस्ट्रक्शन है उसके वजह से ये आपको मैसेज दे रहा है प्लीज़ इंटर एनी इंटीजर, और आपसे एक इनपुट ले रहा है। सपोज मैंने डाला 17, तो देखिए चेक करके बता भी रहा है कि 17 is a prime integer. One को मैं चेक कर लूँ, one is not a prime integer. देखिए यही खूबसूरती है जावा की। मैं यहाँ 430 डालता हूँ, 430 is not a prime integer. तो इस तरह से आज के इस वीडियो में आप लोगों ने सीखा कि कैसे आप जावा में क्लास के कॉन्सेप्ट से, वो भी MultiFile Programming के कॉन्सेप्ट से, जो क्लास का ही कॉन्सेप्ट यूज कर रहा है लेकिन उससे ज़्यादा बेहतर कॉन्सेप्ट है, ज़्यादा एडवांस कॉन्सेप्ट है, आप कैसे उससे किसी इंटीजर का इनपुट लेके ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ये फाइंड आउट कर सकते हैं कि भाई वो इंटीजर प्राइम है या नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये इस वीडियो को देखने के बाद आप लोगों का कॉन्सेप्ट बिल्कुल ये वाला MultiFile Programming वाला क्लियर हो गया होगा। ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें। जो लोग भी चैनल को, जिन लोगों ने भी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरा भी मोटिवेशन वीडियो अपलोड करने का बना रहे। बेल बटन को जरूर प्रेस कर देंगे ताकि जो भी अपडेशन मैं दूं वो आप लोगों तक जरूर पहुंचे। वीडियो के आखिर तक बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक्स, थैंक्स अ लॉट।